हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे jp associate के बारे में। क्या ये ऊपर जाने के लिए तैयार है? क्या है सपोर्ट्स एंड रेजिस्टेंस इस स्टॉक के लिए, और आगे की क्या रणनीति होनी चाहिए आपके लिए इस स्टॉक में? ये स्टॉक हमारे कुछ पेड मेंबर्स के पास भी है और हमने इस स्टॉक में थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग कराई थी जहां पर इसका रेजिस्टेंस है। तो पूरा समझाने की कोशिश करेंगे और अब क्या यहां पर वापस एंट्री बन सकती है इस स्टॉक में based on the consolidation pattern जो दिख रहा है, या अभी और नीचे आ सकता है। चलिए चलकर विश्लेषण करते हैं पूरा इस स्टॉक के बारे में। तो अगर jp associate की बात की जाए तो ये मल्टी कोलैबोरेशन कंपनी है, एक साथ में पावर सेक्टर में है, कंस्ट्रक्शन में है, IT में है, हॉस्पिटल में है, तो बहुत बड़ी ग्रुप एसोसिएट ग्रुप कंपनी है। इंडिया में जब आगे चलकर गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट और एग्जीक्यूट होंगे तो डेफिनेटली jp associate को भी काफी अच्छा फायदा मिलेगा। और एलआईसी जो इंडियन गवर्नमेंट फर्म है, उन्होंने इसमें स्टेक बढ़ाना शुरू किया है, जो कि एक बढ़िया खबर समझी जाएगी इस तरह से। और इंडिया के बिग बुल जो है राकेश झुनझुनवाला, इसको अपने पोर्टफोलियो में जगह बना के रखे हुए हैं और उन्होंने काफी हाई वैल्यू पर खरीदा हुआ है इसका। तो समझिए जब वो वैल्यूएशन के बेसिस पर खरीदते हैं स्टॉक्स को, तो ये स्टॉक खरीदा है, इसका मतलब ये आपको Price लो पर मिल रहा है, बहुत बढ़िया स्टॉक रहेगा आपके लिए। डेप्ट की एक प्रॉब्लम है इस कंपनी में, जिसकी वजह से ये थोड़ा सा अंडर परफॉर्म कर रहा है, क्योंकि इसका अर्निंग का काफी हिस्सा इसको इंटरेस्ट में पे करने के लिए चला जाता है। आइए चलकर सबसे पहले टेक्निकल समझते हैं। तो हम अगर इंट्राडे का चार्ट देखें तो थर्सडे के दिन इसने दोपहर के बाद एक कंटिन्यूअस फॉल चलाया है, जो कि करीब करीब 650 से गिरकर वो 610 तक चला गया था। मॉर्निंग में भी एक नीजर्क रिएक्शन दिखाया था, पर वो रिकवर किया और उसको फिर यहां से इसने एक अपवर्ड ट्रेंड बनाया। काफी तेज स्लोप था, काफी ऊपर था गिरने का तरीका भी, तो ये थोड़ा सा एक पैटर्न बन रहा है जहां पर जो लोगों को खरीदने को नहीं मिल पा रहा था उन लोगों को यहां पर ये खरीदने के लिए मिल गया होगा। अब देखिए, हम जैसा हमने बताया, क्योंकि ये कंटिन्यूअसली दो दिनों तक 20-20% और 10-10% चला था, तो हमने स्टैगर्ड मैनर में इसकी सेलिंग कराई थी अपने पेड मेंबर्स को। सेवन रुपीज जिन जिन के पास में होल्डिंग था, तो सेवन रुपीज फिफ्टी पैसे के आसपास सेलिंग कराई थी। फिर थर्टी परसेंट हमने यहाँ पर सेवन रुपी नाइन्टी के आसपास कराई थी, और जो लास्ट सेलिंग कराई थी हमने वो कराई थी करीब करीब आठ रुपए बीस पैसे के आसपास। तो ये तीन स्टैगर्ड मैनर में हमने इस स्टॉक से एग्जिट कर लिया था वहां पर, क्योंकि ये एक लॉन्ग टर्म का रेजिस्टेंस बन रहा था। और आपको ये चीज समझनी है, जब भी रेजिस्टेंस आते हैं तो वो एक साथ नहीं होंगे, वो आपको दिखाई देगा इस पैटर्न पर। हमारे को लग रहा था कि आठ रुपए काफी तगड़ा रेजिस्टेंस है, तो इसलिए हमने दो क्वांटिटी यहाँ पर बेच दी थी अपनी बड़ी हैवीली, और उसके बाद में अब ये लोअर लेवल पर आ चुका है, यहाँ पर इसने कंसोलिडेशन दिखाया है। तो इस कंसोलिडेशन से क्या निर्णय निकल रहा है वो समझने की कोशिश करेंगे। तो देखिए यहाँ पर इसने तीन दिन तक लगातार करीब करीब छह रुपए के आसपास ट्रेडिंग की है।
एक दिन नीचे भी गया है <clears throat> पर जब भी इसके आसपास आता है यहाँ से काफी अच्छी इसको सपोर्ट मिलती है और ऊपर जाता है। तो अब क्रिटिकल लेवल ये रह जाएगा कि क्या आने वाले हफ्ते में ये छह रुपए का लेवल मेंटेन कर पाएगा। अगर मेंटेन कर पा रहा है तो यहाँ से ऊपर जाने के लिए तैयार है। देखिए जब ये स्पर्ट नहीं आया तो उससे पहले करीब छह मिलियन का इसका एवरेज था, पर ये स्पर्ट आने के बाद में इसका मिलियन करीब चौबीस, इसका एवरेज जो है चौबीस मिलियन का हो गया है। तो यहाँ पर समथिंग बिग इज हैपनिंग, बड़े लोग इसको खरीदने की कोशिश कर रहे हैं इस लेवल पर। यहाँ पर प्रॉफिट बुक हमने किया था जैसा हमने बताया, क्योंकि जब एक पेनी स्टॉक आपका पांच दिनों में महज डबल प्राइस हो जाए तो वो राइट टाइम होता है वहां से उसमें एग्जिट करने का। आपको दोबारा एंट्री मिलेगी, घबराइएगा नहीं, ये स्ट्रेटजी हम आपको सिखाने की कोशिश कर रहे हैं। अब अगर मैकडी को देखें तो मैकडी ने इसको एक सेल सिग्नल जनरेट किया है। जब तक मैकडी इसको बाय सिग्नल नहीं करेगा तब तक हम थोड़ा सा अवॉइड करेंगे। थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में आप लेते रहिए, पर मैकडी को उसको बाय करने दीजिए, तब जाकर आप इसको खरीद सकते हैं। टेक्निकली इसका जो सपोर्ट है 470 के आसपास है, तो वहां तक नीचे जाए तो वो वैल्यूएशन के बेसिस पर हम इसको खरीद भी सकते हैं। अभी देखिए हमारा फेवरेट इंडिकेटर बुलिंजर बैंड कितना परफेक्ट दिखा रहा है। 100% बुलिंजर बैंड हो गया तो इसलिए वहां पर सेलिंग करना भी बहुत लाजमी था। ये भी एक सेकंड रीजन था जिस वजह से हमने इसको सेलिंग किया है। और देखिए अभी अगर कोई खरीदना चाहता है तो छह रुपए पे उसको अवेलेबल है, पर हमने अभी खुद से खरीदा नहीं है, ना हमने अपने पेड मेंबर्स को खरीदवाया है। जब इसका राइट टाइम आएगा तो हम खरीदेंगे, अपने चैनल पर बना के रखेंगे आप लोगों को। आप प्लीज सब्सक्राइब कीजिए अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है। आपके लिए पेनी स्टॉक्स के भरमार लेके आएंगे हम लोग, जो कि राइट लेवल पर आपको खरीदाने की कोशिश की जाएगी। तो ये टेक्निकल पैरामीटर पर एक सेलिंग जोन में था, इसलिए हमने सेल करके बुक प्रॉफिट किया है वहां पे almost double the profit. Please consult your financial advisor before investing in trading. अब अगर हम बात करें इसके मार्केट कैपिटलाइजेशन की, तो मार्केट कैपिटलाइजेशन की दृष्टि से ये महज एक हज़ार करोड़ की कंपनी है। तो आपको ध्यान रखना है जब भी आप 1400 करोड़ के अप्रॉक्सीमेटली कंपनी है, जब भी आप ऐसी कंपनी में निवेश करें तो हमारे चैनल का फाइव बाई फाइव रूल याद रखें। पेनी स्टॉक में निवेश करेंगे तो दो परसेंट मैक्सिमम, पर आपको अलग अलग पांच कंपनी में इस तरह के निवेश करना है, और अगर वो मिड कैप है तो आप पांच परसेंट तक उसमें निवेश कर सकते हैं। सेल्स की फिगर देखी जाए तो सेल्स में इन्होंने अभी कोई ज्यादा इंक्रीमेंट नहीं हो रहा है, बल्कि इनफैक्ट डिक्रीमेंट हो रहा है। ईयर ऑन ईयर देखेंगे तो इनकी सेल्स डिक्रीज हो गई है, 2000 करोड़ से 1300 करोड़ रह गई है सेल्स। और इंटरेस्ट की, जिसके हम डेप्ट की बात कर रहे थे, देखिए 236 करोड़ का उनको इंटरेस्ट पे करना पड़ता है। जहां अर्निंग नहीं है उसके ऊपर उनको 200 करोड़ का इंटरेस्ट पे करना पड़ा है। ये एक डेप्ट की वजह से पेनी स्टॉक बना हुआ है। यहाँ पर जब तक इसको रिडक्शन नहीं होगा, किया है उन्होंने रिडक्शन, देखिए 680 करोड़ से यहाँ पर 230 करोड़ का रह गया है, बट आगे आने वाले समय में और थोड़ा इसको फर्दर कर सकते हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न इंटरेस्टिंगली आप और हम जैसे लोग इसमें 57% होल्डिंग रखते हैं। डीआईए के पास बहुत कम होल्डिंग है, करीब दो परसेंट के आसपास, एफआईए के पास 1.4% होल्डिंग है और प्रमोटर के पास में इसकी 36% की होल्डिंग है। तो इस बात का ध्यान रखिए, पब्लिक के पास काफी शेयर है तो चलने में इतना जल्दी चलकर नहीं देगा रिटर्न आपको। जब भी हमारे को लगा कि छह दिनों में ये पांच परसेंट, छह दिनों के अंदर, क्षमा चाहते हैं, छह दिनों में ये 100% के आसपास इसका रिटर्न आ गया है, इसलिए हमने वहां पर प्रॉफिट बुकिंग की थी। कमेंट सेक्शन बताइएगा क्या हमारा डिसीजन सही था कि नहीं था जो हमने अपने पेड मेंबर्स को डिसीजन दिलाया है। कंक्लूजन की बात करें, एक अच्छा स्टॉक है, पेनी स्टॉक के रेफरेंस में मल्टी सेगमेंट में काम करती हैं, इसलिए आप चाहें तो इसको अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं, पर 2% की लिमिट याद रखना दोस्तों। अपना समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हम लोग निफ्टी और बैंक निफ्टी की active intraday trade service provide करते हैं, आप चाहे तो उसको यूज कर सकते हैं। अगर कोई क्वेश्चन है कमेंट बॉक्स में डालिए, हमने आस्क योर क्वेश्चन सीरीज लगाई हुई है। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।